हेलो दोस्तों, welcome to Dhauladhar updates YouTube channel. तो दोस्तों, जो हिमाचल प्रदेश में गवर्नमेंट जॉब निकली है, जो मैंने प्रीवियस वीडियो में बता रखा था कौन-कौन सी पोस्टें निकाली गई हैं, तो उसमें टोटल पोस्टें जो हैं 70 प्लस पोस्टें जो हैं भरी जानी हैं। तो प्रीवियस वीडियो जिन्होंने नहीं देखी है वो देख लें, उसका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। उसमें डिटेल्ड वीडियो जो है पोस्ट के बारे में बता रखी है और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के और जो एग्ज़ाम होगा इसका रिटन एग्ज़ाम और डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन उसके बारे में बता रखा है। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखें इस वीडियो को देखने से पहले, और उस वीडियो को आप देख लोगे तो उसके बाद जो है इस वीडियो में मैंने एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बताया है कि एप्लीकेशन फॉर्म जो है कैसा होगा और कहाँ से आपको मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म। तो मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी जो है एक पोस्ट डाली थी, तो उसमें जो है काफ़ी सारे जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने कहा कि एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर जो है आप वीडियो ज़रूर बनाएं। तो इसमें मैंने आपको जो है डिटेल में जो है बता रखा है, तो वीडियो पर एंड तक मत रहें ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन सही से मिल पाए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की जो भी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट निकलेगी गवर्नमेंट की तरफ से उसकी नोटिफिकेशन हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो ये पोस्टें निकाली गई थी ये सी एस के हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में ये पोस्टें निकाली गई थी। तो इसका ये एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा जो 70 प्लस जो पोस्टें निकाली गई थी, मैंने जो प्रीवियस वीडियो डाली है। तो ऐसा जो है देखने में एप्लीकेशन फॉर्म है। तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा ये मैं आपको वीडियो के एंड में ज़रूर बता दूंगा और आप वहाँ से डायरेक्टली जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो इसमें इन्होंने लिखा है application form for employment category B and C post to be filled in by the candidates in his her own hand. जो कैंडिडेट्स हैं उनको अपने आप जो है ये भरना है। और जो ये बॉक्स है इस ये ऑफिस यूज़ के लिए है, ये आपने नहीं भरना है। यहाँ पे आपने जो है अपनी रिसेंटली जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ यहाँ पे लगानी है। और नीचे आप अगर जाओगे तो यहाँ पे आपने कौन सी पोस्ट को आप अप्लाई कर रहे हो वो आपने यहाँ पे लिखनी है। कैटेगरी अगेंस्ट विच अप्लाइंग तो आपने यहाँ पे लिखनी है। जो please refer item number 9 below, तो रेफर नंबर जो आइटम नंबर 9 है वहाँ पे आप जो है इसको देख सकते हो। तो और आगे आपने यहाँ पे अपना नाम लिखना है, कैपिटल लेटर्स में लिखना है, ब्लॉक लेटर्स मतलब कैपिटल लेटर्स में। यहाँ पे अपना फादर्स नेम लिखना है, मदर्स नेम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, स्टेट ऑफ डोमिसिल लिखना है। और डोमिसिल मतलब कि जो हिमाचल प्रदेश के रहने वाले हैं वो आप लिख सकते हैं, ये हिमाचल प्रदेश का बोनोफाइड जैसे। तो यहाँ पे अपने अपना कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर है तो लिख दें, या परमानेंट नीचे जो है आप यहाँ पे लिख दें permanent address, complete address with pin code आप यहाँ पे लिखें। और अगर नीचे जो आप नाइन्थ नंबर जो है ये, तो इसमें जो ऊपर इन्होंने बोला है please refer to item number 9, तो ये आइटम नंबर 9 है। तो इसमें इन्होंने आ, बता रखा है कि येस और नो करना है, in case may be blank space left below to category concern. तो यहाँ पे कोई भी जो आपकी कैटेगरी है उस पर आपको जो है येस या नो लिखना है। अगर अनरिजर्व्ड है तो unreserved, S C, S T, O B C, ex serviceman, B P L, physically handicapped, freedom fighter, E W S, तो आप यहाँ पे येस नो लिख सकते हैं। और नीचे जब आप टेंथ पॉइंट पे जाओगे तो यहाँ पे आपने education qualification beginning with the high school examination जो है आपने यहाँ पे बताना है। तो आपकी यहाँ पे इन्होंने सीरियल नंबर आप डाल सकते हैं और सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और डिग्री कौन सी आपने प्राप्त की है वो आपने यहाँ पे लिखनी है। ईयर ऑफ स्टडी कौन से ईयर में जो है आप स्टडी की थी और सब्जेक्ट कौन कौन से थे, class with percentage of marks कितने आपने ऑब्टेन किए, इंस्टीट्यूट या बोर्ड यूनिवर्सिटी कौन सी थी आपकी, और रिमार्क्स आप यहाँ पे लिख सकते हैं अगर लिखना हो तो। और नीचे अगर आप यहाँ पे इलेवेंथ नंबर पर जाओगे तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है whether at any stage terminated, removed, compulsorily retired और dismissed earlier from employment, if so give full detail. तो अगर आप रिटायर्ड हैं और डिसमिस्ड अगर टर्मिनेटेड किए गए हैं, रिमूव किए गए हैं, तो आप जो है यहाँ पे जो है अपनी फुल डिटेल बताएं। और नीचे जो ट्वेल्थ नंबर है इस पे आप अपना जो है जो आपका प्रीवियस एक्सपीरियंस होगा या प्रेजेंट आप जॉब करते हो तो उसका आपने यहाँ पे डिटेल भरनी है। सीरियल नंबर, एम्प्लॉयर, ठीक है, और पोस्ट हेल्थ और पे ड्रॉन विद स्केल, कौन से स्केल से आप जो है पे लेते हो, मतलब कि सैलरी लेते हो, पीरियड ऑफ एम्प्लॉयमेंट फ्रॉम कब से कब तक जो है आप जो है जॉब कर रहे हो, और यहाँ पे रिमार्क्स अपने लिखना है। तो आगे जब आप थर्टीन नंबर पे जाओगे तो इसमें इन्होंने यहाँ पे बता रखा है any other information not covered above, I certified that the information furnished above is true and correct to the best of my knowledge. तो आपने यहाँ पे अपना नीचे सिग्नेचर करने हैं यहाँ पे, और कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है, फ़ोन नंबर जो भी होगा, ईमेल आईडी लिखनी है, और यहाँ पे डेट और लिस्ट ऑफ एनक्लोजर यहाँ पे लिखना है। तो नीचे इंस्ट्रक्शंस जो है इन्होंने बता रखे हैं कैंडिडेट्स के लिए। तो जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो आप इंफॉर्मेशन दे रहे हो वो आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए और करेक्ट होनी चाहिए, और अगर आपका इनकम्प्लीट एप्लीकेशन फॉर्म हुआ तो वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जब आपकी वेरिफिकेशन और इवैल्यूएशन होगी, डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन, तो उसमें आपको कोई भी जो है टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। और जो नीचे इन्होंने बता रखा है कि आपको जो ये एप्लीकेशन फॉर्म है ये आपको इस एड्रेस में जो है भेजना है, जो ये हाईलाइट करके बता रखा है। मैं भी एक बार हाईलाइट कर देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है इस एड्रेस पर जो है आपको ये भेजना है एप्लीकेशन फॉर्म। और जो आपकी ड्यू डेट होगी, जैसे लास्ट डेट है तो उस दिन जो है पाँच बजे से पहले जो है वो इस जो है एड्रेस पर जो है पहुंच जाना चाहिए। अगर उसके बाद पहुंचेगा तो वो जो है आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और आप ये ध्यान रखें कि वर्किंग डे होने चाहिए। तो दोस्तों ये थी ऑफिशियली जो निकाली गई है एडवर्टाइजमेंट, तो उसका एप्लीकेशन फॉर्म था। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और जो ये आपको एप्लीकेशन फॉर्म है, ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जो है इस एप्लीकेशन फॉर्म को डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। तो वहाँ पे जो है ये आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आप प्रिंट आउट निकलवा के जो है इस एप्लीकेशन फॉर्म को जो है भर सकते हो। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर आप चेक करें, वहाँ पे आपको जो है हमारे फेसबुक पेज का लिंक भी मिल जाएगा और साथ में जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये 70 प्लस पोस्ट जो निकाली हैं तो इसका भी जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने का जो है लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।